दोस्तों, ये दो मिनट का वीडियो है और इस दो मिनट के वीडियो में 5.5 मिलियन दोस्तों व्यूज आ रखा है। और ये कोई ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा, बहुत वीडियोस वाला चैनल है। जी नहीं दोस्तों, इस चैनल पर सिर्फ 12 वीडियोस हैं और 12 वीडियो अपलोड करके इन्होंने एक लाख अड़सठ हजार सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट कर लिए। और दोस्तों, इन 12 वीडियोस में 9 वीडियो तो लॉन्ग वीडियोस हैं जिनमें हर एक वीडियो में अच्छा खासा व्यूज है। वही दोस्तों तीन शॉर्ट वीडियोस हैं। अब आपको एक और चीज बता दूं कि इस तरह के वीडियोस आप सिर्फ और सिर्फ एआई का यूज करके बना सकते हैं। और ये वीडियो कैसे बनेगा ए टू जेड इसी वीडियो में आपको पता चल जाएगा। स्क्रिप्ट कैसे लिखोगे, एडिटिंग कैसे करोगे, इस तरह के कैरेक्टर कहां से लाओगे, कैसे, मतलब ए टू जेड जो भी होता है वो आपको दोस्तों इसी वीडियो से पता चल जाएगा। तो वीडियो को केयरफुली वॉच करना। तो चलिए सीधे पॉइंट पे आते हैं कि आप ऐसे वीडियोस कैसे बना पाओगे। सबसे जो पहला चीज आता है वो है आपको स्क्रिप्ट कहां से मिलेगा ऐसे वीडियोस का। दोस्तों स्क्रिप्ट आपको, जैसे मैंने कहा था कि पूरा एआई से बनेगा ये वीडियो, तो स्क्रिप्ट भी दोस्तों हम एआई से ही लेंगे। वैसे आप चाहो तो खुद से सोच सकते हो, लेकिन यहां पर मैं आपको ये सिखाऊंगा कि आप एआई से स्क्रिप्ट जनरेट कैसे करवाओगे। चलिए चलते हैं चैट जीपीटी पर। तो दोस्तों चैट जीपीटी पर आकर मैंने क्या लिखा यहां पर आप देख सकते हो। मेरा जो प्रॉम्प्ट है इसको आप सिंपल एक स्क्रीनशॉट लेके रख लो, एज इट इज आप लिख सकते हो, या फिर ये प्रॉम्प्ट मैं आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा, वहां से जाके कॉपी पेस्ट कर लेना, या फिर सिंपल स्क्रीनशॉट लो और देख देख के लिख दो मैंने क्या लिखा है। अब दोस्तों यहां पर मैंने जो स्क्रिप्ट लिखवाया है, मैंने जो प्रॉम्प्ट दिया है वो क्या दिया है आप एक बार सुन लीजिए, समझ लीजिए, ताकि आप खुद अपने हिसाब से इस, इस तरह के जो प्रॉम्प्ट्स है इनको जनरेट कर पाओ। ठीक है, तो देखिए, I am creating an animation video for kids up to eight years old, यानी कि मैं आठ साल के बच्चों तक के लिए एक वीडियो बनाना चाहता हूं जो कि animation video होगा। I want to create an educational video but the video must have elements like fun, anger, adventure, emotional and a good ending. The script must be two to three minutes long video. यानी दोस्तों मैं एक एडुकेशनल वीडियो बनाना चाहता हूं जिसके अंदर एडवेंचर, फन, ये सब चीजें होगा, एंड में एक गुड एंडिंग भी मुझे चाहिए। और दोस्तों ये जो स्क्रिप्ट होगा सिर्फ दो से तीन मिनट लॉन्ग वीडियो के लिए ही होगा। अब मैंने ये क्यों लिखा, क्योंकि दोस्तों आप इनके चैनल पर अगर आओगे तो हर वीडियो आपको एक दो तीन मिनट के अंदर ही देखने को मिलेगा, उससे बड़ा वीडियो दोस्तों इनके पास नहीं है। तो देखिए यहाँ पर चैट जीपीटी ने एक स्क्रिप्ट जनरेट करके दे दिया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हो बनी फनी जो है वो सब चीज है, लेकिन मुझे यहाँ पर ह्यूमन बनाना है। आप अगर चाहते हो कि आपके वीडियो में एनिमल्स रहे, आप उनके थ्रू कुछ बनाना चाहते हो तो बना सकते हो, जैसे यहाँ पर आया है। लेकिन दोस्तों मैं चाहता हूं कि मेरा जो वीडियो होगा उसमें ह्यूमन कैरेक्टर होना चाहिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा, my video should have human character only, यानी कि मुझे मेरे वीडियो पे सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन कैरेक्टर चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। तो अब दोस्तों यहाँ पर इसने एक नया स्क्रिप्ट लिखना शुरू कर दिया। अब दोस्तों ये जो स्क्रिप्ट बन रहा है ये बन रहा है इंग्लिश में, ठीक है। अब आप अगर चाहते हो कि मुझे इंग्लिश में वीडियो बनाना है, क्योंकि ऑफकोर्स सब कुछ तो एआई करके देगा, चाहे आप ऑडियो की बात करो, वीडियो की बात करो, कैरेक्टर की बात करो, सब कुछ एआई करके देगा। तो इजीली इंग्लिश को टारगेट कर सकते हो क्योंकि वहां पर रेवेन्यू ज्यादा है, अर्निंग आपको बहुत अच्छा खासा मिलेगा, ग्रोथ भी अच्छा खासा देखने को मिलेगा। तो सिंपल इंग्लिश को टारगेट कर सकते हो, या फिर आपको अगर लगता है कि नहीं भाई मुझे तो हिंदी में ही बनाना है तो आप वो भी कर सकते हो। सिंपल इसने जो स्क्रिप्ट लिख के दिया, सिंपल इसको लिख दो translate this script to Hindi. देखिए मैंने लिख दिया translate this script to Hindi, my video is in Hindi. तो यहां पर देखिए अब ये जो है ये हिंदी में लिखना शुरू कर चुका है। अब यहां पर जो नाम है वो आप हिंदी के हिसाब से चेंज कर लेना। जैसे यहां पर देखिए टॉमी, तो टॉमी नॉर्मली हिंदी में लोग यूज नहीं करते हैं, तो आप यहाँ पर कोई और नाम ले सकते हो। तो इस तरह से आपके लिए स्टोरी जनरेट हो जाएगा। अब देखिए कहां पर मतलब स्क्रिप्ट किस तरह से बनाए। देखिए सबसे पहले यहां पर आपको यह भी देखने को मिलेगा कि क्या इंट्रोडक्शन होगा, उसके बाद सीन कौन सा होगा, कौन जंग, जैसे यहाँ पर देखिए जंगल में है, यहाँ पर आश्चर्यजनक कुछ होगा। तो यहाँ पर क्योंकि मैंने एडवेंचरस बोला था तो देखिए इसने आश्चर्यजनक कुछ खोज करके निकाला है, टॉमी ने कुछ निकाला है। तो ये सब चीजें हैं दोस्तों, इनको आपको अपने हिसाब से सेट करना है वीडियो के अंदर। मैं जस्ट आपको एग्जांपल देके एक बार दिखा दूंगा। तो अब दोस्तों यहाँ पर जैसे ये एक बच्चे की स्टोरी है, तो यहाँ पर अब आपको कैरेक्टर के हिसाब से, क्योंकि आप एनिमेशन बना रहे हो तो कैरेक्टर के हिसाब से आपको बच्चा चाहिए, ठीक है। तो अब दोस्तों हम यहाँ पर कैरेक्टर भी एआई से जनरेट करवाएंगे या जो ऑलरेडी जनरेट किया हुआ कैरेक्टर है उनका यूज करेंगे। तो इसके लिए मैं आया हूं दोस्तों लियोनार्डो डॉट ए आई पे। आप ये वेबसाइट देख सकते हो, ये इसका एड्रेस है app dot Leonardo dot A I. ये जो वेबसाइट है इसको आप सिंपल गूगल में लिख देना तो ये वेबसाइट आ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर आने के बाद थोड़ा सा जस्ट थोड़ा सा नीचे आना एंड यहां पर देखिए एक कम्युनिटी क्रिएशंस नाम का ऑप्शन होगा। थोड़ा सा इधर अगर करोगे तो देखिए यहाँ पर आपके लिए एनिमल का भी ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप एनिमल की स्क्रिप्ट बनाना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ से ले सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पर दोस्तों कैरेक्टर्स जो लिखा है ना, इस कैरेक्टर्स पे क्लिक करूंगा एंड क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर जो ओपन होकर आएगा, बहुत सारे कैरेक्टर्स ओपन होकर आएंगे, ठीक है। यहाँ पर हमें ह्यूमन कैरेक्टर जो आपको चाहिए, जैसे मेरे केस में यहाँ पर मुझे टॉमी चाहिए तो यहाँ पर मैं टॉमी टाइप का कुछ एक बच्चा सा ढूंढता हूँ। वैसे ये वो कैरेक्टर्स हैं जो किसी और ने क्रिएट किया है, लेकिन आप इनको फ्रीली यूज कर सकते हो या फिर आप खुद का कैरेक्टर भी यहाँ से बना सकते हो। तो दोस्तों यहाँ से सबसे पहले आपको ये चूज करना होगा कि आपको किस टाइप के दिखने वाला कैरेक्टर चाहिए। जैसे इस टाइप का कैरेक्टर मुझे काफी अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको ओपन करूंगा एंड ओपन करने के बाद जब नीचे आऊंगा तो मुझे इसके रिलेटेड जो चीजें हैं वो नजर आएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप आके ये जो व्यू मोर है इस पे अगर क्लिक करोगे तो बहुत सारे ऐसे सेम मॉडल्स आपको देखने को मिल जाएंगे, तो आप वहां से भी चूज कर सकते हो। एंड दोस्तों यहाँ पर अगर आप एकदम होम पेज पे आओगे एंड इमेज क्रिएशन पे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पर आप खुद का इमेज भी जनरेट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर सिंपल टाइप ऑफ प्रॉम्प्ट लिखा है, यहाँ पर आपको लिख देना है कि आपको क्या चाहिए। मैंने दोस्तों यहाँ पर प्रॉम्प्ट लिखा 2D animation character who look like eight year old Indian boy. अब दोस्तों यहाँ पर मैं जनरेट पे क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पर दोस्तों मेरा एक इमेज जो है वो जनरेट हो चुका है। अब यहाँ पर मैं अगर इस पे क्लिक करता हूँ दोस्तों मुझे यहाँ पर डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। इमेज मेरा डाउनलोड हो गया। तो दोनों तरीके आपको दिखा दिए, खुद से बनाना है तो वो कर सकते हो, किसी और का बनाया हुआ डाउनलोड करना है तो वो कर सकते हो, कुछ भी नहीं करना तो गूगल से भी मतलब इमेज लेके कर सकते हो। अब दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट काम होगा वो है आपके पास जो इमेज होगा, चाहे आप खुद से बनाओ या किसी और का बनाया हुआ लो या गूगल वगैरह कहीं से लो, तो उस इमेज का जो है वो बैकग्राउंड आपको रिमूव करना होगा। ये हमारा नेक्स्ट टारगेट है। तो इसके लिए मैं यूज करूंगा रिमूव डॉट बीजी का। मैं फ्री वाला यूज कर रहा हूं, आप चाहो तो पेड वाला कर सकते हो या आपके नजर में अगर इससे बेटर कुछ है तो आप सिंपल वो कर सकते हो। फ्री में मुझे यही बेस्ट लगता है तो इसका यूज कर रहा हूँ। इमेज मैंने यहाँ पर अपलोड कर दिया है। अब दोस्तों ये बैकग्राउंड रिमूव करने लगा है, देखते हैं कब कंप्लीट होता है एंड कंप्लीट होने के बाद कैसा लगता है। देखिए मेरा इमेज का जो बैकग्राउंड है वो काफी अच्छी तरह से रिमूव हो चुका है। मैं दोस्तों यहाँ पर सिंपल इसको डाउनलोड कर लूंगा, नॉर्मल वाला डाउनलोड, क्योंकि एचडी में डाउनलोड मैं नहीं कर सकता, वो फ्री वालों के लिए नहीं है। अब दोस्तों ये जो मेरा बैकग्राउंड रिमूव वाला इमेज है, अब मुझे इस पर जो है ग्रीन स्क्रीन देना होगा, मतलब इसके पीछे ग्रीन पर्दा देना होगा। और वो मैं कैसे दूंगा, वो दूंगा दोस्तों पिक्सल लैब से। ये है पिक्सल लैब, इसके बारे में शायद सबको पता है, जिनको नहीं पता वो प्ले स्टोर में जाओ, पिक्सल लैब सर्च करो, डाउनलोड कर लो। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं मेरे इमेज को इंपोर्ट करूंगा। ये देखिए जो इमेज था बैकग्राउंड रिमूव होने के बाद उसको दोस्तों मैंने यहाँ पर इंपोर्ट कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पर इसके बाद जो ये वाला ऑप्शन है लेयर टाइप का, इस ऑप्शन में आएंगे एंड इस ऑप्शन में आने के बाद कलर पे क्लिक करेंगे जो पहले ही था। अब कलर पे फिर से जाऊंगा, प्लस करूंगा एंड अब दोस्तों यहां से एक ग्रीन कलर मैं ले लूंगा। तो ग्रीन मैंने ले लिया। देखिए इसका बैकग्राउंड पूरा का पूरा ग्रीन हो चुका है, ठीक है। तो इसको दोस्तों मैं सिंपल अब सेव कर लूंगा। तो इस तरह से आप जितने भी कैरेक्टर को डाउनलोड करोगे हर एक कैरेक्टर को बैकग्राउंड रिमूव करके ग्रीन स्क्रीन ऐड करना मत भूलना। अब दोस्तों नेक्स्ट जो स्टेप है वो है हमारा lumalabs.ai, ये वाला वेबसाइट, यहाँ पर जाएंगे एंड यहाँ पर जो हमारा इमेज था उसे अपलोड करेंगे। ये देखिए इमेज को अपलोड कर दिया। अब यहाँ पर ये इमेज क्या करेगा, मुझे इसे लिखना है। तो यहाँ पर मैं स्टैंडिंग सिंपल एंड टॉकिंग ये चीज लिख दिया। अब यहाँ पर मैं बोलूंगा भाई इसको जनरेट कर दे, कि यानी कि ये सीधा खड़ा रहेगा और बात करेगा। और ये जो मैं बात करने वाला पोज अभी बना रहा हूँ, ऐसे ही आप मल्टीपल पोज बना सकते हो, जैसे चलना, बात करना, जो भी आपको चाहिए। जैसे जो पोज सिस्टम मैंने tween toons के बारे में एक वीडियो बनाया था, ये देखिए ये है tween toons. इस एप्लीकेशन के बारे में जब मैंने वीडियो बनाया था तब आपको सिखाया था कि आप किस तरह से यहाँ पर पोज चेंज वगैरह करोगे। यहाँ पर ऑप्शन भी मिल जाएगा आपको देखने को भी, या फिर आप सिंपल डाउनलोड करके चेक भी कर सकते हो। ये एक Animation बनाने वाला ऐप था, इसके बारे में मैंने वीडियो बनाया था, काफी अच्छा रिस्पॉन्स आपने इस वीडियो को दिया था, thank you उसके लिए। तो बस जैसे tween toons में पोज चेंज था वैसे ही आप यहाँ पर कर सकते हो। सिंपल जो भी बोलने वाला पोज हो या कुछ भी पोज हो, आप उनको यहाँ से जनरेट करो एंड फिर अपने वीडियो में यूज करो। तो देखिए बात करते करते यहाँ पर मेरा जो Animation है वो यहाँ से बनके तैयार हो गया। इसको सिंपल मैं डाउनलोड कर लूंगा, ठीक है। इस तरह से आपको जैसे यहाँ पर देखिए ये बोल रहा है, तो इस तरह से आपको और भी बोलने वाले जो पोजेज हैं वो, या फिर बोलने वाला हो गया या चलने वाला कुछ भी हो, वो आपको दोस्तों इस तरह से जनरेट कर लेना है। अब ये सब आप खुद जनरेट कर रहे हो तो यानी कि इस कंटेंट पे हक सिर्फ और सिर्फ आपका है, किसी और का नहीं है। दोस्तों यहाँ पर अब ये जो है ये आपके पास एक पोज आ गया, एक Animation आ गया। अब यहाँ पर आपको इसके बाद एडिट करना है, लेकिन उससे पहले आपको चाहिए होगा Animation का वॉइस, क्योंकि अगर कुछ साउंड नहीं होगा तो Animation क्या ही मतलब मजा ही क्या रहेगा। तो साउंड आपको देना ही देना है। दोस्तों इसके लिए हम यूज करेंगे एक और एआई का, जिसका नाम है दोस्तों इलेवन लैब्स। अब इसके फ्री वर्जन भी है, पेड वर्जन भी है। Free version more than enough है, हम जैसे मतलब जो काम हम यहाँ पर करने वाले हैं उसके लिए free version more than enough है, तो आप उसका यूज कर सकते हो, ठीक है। तो अब चलेंगे चैट जीपीटी पर और यहाँ पर जो चीजें लिखा गया है उनको एक एक करके हम यहाँ से कॉपी करेंगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर इलेवन लैब्स में आने के बाद जो मेरा स्क्रिप्ट था वो दोस्तों मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए यहाँ से आपको लैंग्वेज चूज करना है, तो मैं सिंपल दोस्तों यहाँ पर हिंदी चूज कर लेता हूँ। ये देखिए हिंदी चूज कर लिया। अब देखिए यहाँ पर कहानी सुनाओ, अच्छा ये तो पूरा हिंदी में हो गया, तो ये और भी अच्छी बात है। दोस्तों यहाँ पर देखिए किसका ऑडियो आपको चाहिए, वॉइस कैसा होना चाहिए, तो यहाँ पर ब्रायन का है, देखते हैं इसका कैसा लग रहा है।
स्थल एक छोटे से कस्बे का दृश्य, जहां रंग बिरंगे घर और एक खेल का मैदान है।
जैसे यहाँ पर ये जो चीज है ये बोलने वाला नहीं था कि एक खेल का मैदान है, रंग बिरंगा कुछ है। यहाँ पर बोलने वाला क्या था, एक खुशहाल छोटे से कस्बे में, यहां से शुरू होगा, ठीक है। तो उस चीज को ध्यान में देना कि कुछ चीजें आपको समझाई गई है चैट जीपीटी से जब हमने स्क्रिप्ट लिखवाया था तो कुछ चीजें आपको बताया गया था कि ये सीन किस टाइप के जगह में हो रहा है, और उसके बाद आपको ये बताया जा रहा था कि वहां पर आपको क्या वॉइस ओवर देना है। तो यहां से जो शुरू होता है दोस्तों, यहां से ये वॉइस ओवर वाला पार्ट है, चलिए इसको प्ले करते हैं।
शायद एक खुशहाल छोटे से कस्बे में एक जिज्ञासु लड़का रहता था जिसका नाम था टॉमी। टॉमी को नई चीजों को खोजने, खेलने और नई जगहों की खोज करने का बहुत शौक था।
काफी अच्छा लग रहा है, है ना। तो यहाँ पर देखिए एक खुशहाल छोटे से, यहाँ से जो शुरू होता है आपको सिंपल वही वाला रखना है। अब दोस्तों जब आपका लिमिट रीच हो जाएगा तब आप यहाँ से शायद डाउनलोड नहीं कर पाओगे, उसका भी एक सोल्यूशन है। सिंपल स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करो, इसको प्ले करवा लो एंड फिर वो जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाला वॉइस है उसका ऑडियो को एक्सट्रैक्ट करके अपने वीडियो में यूज करो। तो वहां से दोस्तों आपको क्या होगा, इसका ऑडियो मिल जाएगा एंड आपको प्रीमियम वगैरह लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये मतलब एक काम चलाओ आइडिया है, आप काम कर सकते हो इस आइडिया से। और उसके बाद जब आपको पैसे आने लगे तो दोस्तों आप इनका जो सब्सक्रिप्शन है वो लेके काम करना। तो चलिए अब तक सब कुछ जो सामान हमें चाहिए था वीडियो बनाने के लिए सब कुछ कैसे आपको मिलेगा वो बता दिया। अब एंड में आपको उसको एडिटिंग कैसे करना है वो दिखाते हैं। लेकिन उससे पहले हमको एक और चीज की जरूरत पड़ेगी जो है बैकग्राउंड का। तो बैकग्राउंड हम कहां से लेंगे? सिंपल इमेज सर्च मैन से ले सकते हो या फिर अगेन एआई से बनवा सकते हो। ये दोस्तों इमेज सर्च मैन, इसके बारे में आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो ये जो नाम है इसको गूगल प्ले स्टोर में जाओ, सर्च करो, डाउनलोड कर लो। अब यहाँ पर मैं सिंपल कार्टून बैकग्राउंड लिखूंगा एंड कोई भी एक बैकग्राउंड यहाँ से डाउनलोड कर लूंगा, ठीक है। आप यहाँ पर अच्छी तरह से देखना, जो बैकग्राउंड आपको अच्छा लगे आप उसी को डाउनलोड करना है। अब दोस्तों एंड में हम चलेंगे काइनमास्टर में एडिटिंग करने के लिए। यहाँ पर क्रिएट न्यू करूंगा, सिक्सटीन इज टू नाइन करके क्रिएट कर दूंगा। सबसे पहले जो इमेज हमने डाउनलोड किया था उसको ले लूंगा। अब इसके बाद दोस्तों लेयर में क्लिक करूंगा एंड यहाँ पर जो मीडिया है इस मीडिया में क्लिक करके जो वीडियो हमने जनरेट किया था उस वीडियो को ले लूंगा। अब ये वीडियो आ गया। अब दोस्तों इस साइड पर देखिए लूमा लैब्स का जो है वो आइकन नजर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको टच करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पर ये जो क्रॉपिंग है इस क्रॉपिंग पे क्लिक करेंगे एंड इस साइड से इसको क्रॉप कर देंगे। हो गया। अब इसको बैक कर देंगे एंड बैक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको क्रोमा की का ऑप्शन मिलेगा, इसको एनेबल कर देना है। अब एनेबल करते ही देखिए ये कैरेक्टर सिंपल यहाँ पर आ गया, ठीक है। अगर मैं इसको प्ले करूंगा तो देखिए ये सिंपल किस तरह से यहाँ पर ऐसा लगेगा यहीं पर खड़ा है और यहाँ पर खड़ा होकर ये बात कर रहा है। तो बस यही तरीका है। इसी तरीके से अपने क्लिप्स को सजाते जाओ, एंड में अपने ऑडियो को देते जाओ एंड वीडियो बना लो। अब देखो ये बहुत इजी काम तो नहीं है, एनिमेशन बनाना कभी भी इजी नहीं होता है, ठीक है। तो थोड़ा सा ट्रिकी है, थोड़ा दिमाग लगाना होगा, थोड़ा टाइम देना होगा, सब कुछ सही है, लेकिन काम बढ़िया होगा इसकी गारंटी है। सो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। एक और चीज बोल दूं कि अगर आपको एनिमेशन या cartoon video बनाने में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है तो आप मेरा ये जो 2D animation बनाने वाला कोर्स है इसको जरूर एक बार ट्राई कर सकते हो। दोस्तों इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलेगा, देखिए सबसे पहले कैरेक्टर क्रिएशन आइडिया के, अगर आपके पास एनिमेशन का कोई भी आइडिया नहीं है फिर भी आप कैरेक्टर वगैरह कैसे बना सकते हो वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद दोस्तों बैकग्राउंड डिजाइन, कार्टून का जो बैकग्राउंड होता है वो आप खुद से कैसे बना सकते हो वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद आपके खुद के कैरेक्टर आप कैसे बना सकते हो बिना कोई नॉलेज के वो यहाँ पर मिल जाएगा। यानी कि ड्राइंग स्किल की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी खुद का कैरेक्टर बना सकते हो वो यहाँ पर देखिए आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको खुद का गाड़ी, बाइक कुछ भी बनाना है, प्लेन, ट्रेन, वो कैसे बनाओगे वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और भी दोस्तों बहुत सारी चीजें हैं मेरे इस एनिमेशन कोर्स में, तो अगर आप एनिमेशन में इंटरेस्टेड हो तो इस कोर्स को एक बार ट्राई जरूर कर सकते हो। ये सिर्फ मोबाइल यूजर्स के लिए है, ये कोर्स लेके आप कंप्यूटर में एनिमेशन बनाना नहीं सीखोगे, सिर्फ मोबाइल के लिए है। जिनके जो मोबाइल से एनिमेशन बनाना चाहते हो उनके लिए है ये कोर्स। सो दोस्तों अगर एनिमेशन बनाने में कोई भी इंटरेस्ट है तो इस कोर्स को एक बार ट्राई कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life.